हेलो दोस्तों, Online StudyPoint में आपका स्वागत है। सो, आज है 10 जनवरी और 10 जनवरी का जो RRB NTPC exam था उसका फर्स्ट शिफ्ट का एनालिसिस हम यहाँ करने वाले हैं। सो, सारे ही इंपॉर्टेंट जीके जीए के जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो विद एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन हम यहाँ पर कवर करने वाले हैं। सो, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए एंड अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा जिससे सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। एंड और भी ज़्यादा अपडेट्स के लिए आप हमें टेलीग्राम, फेसबुक एंड इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम की लिंक से अगर आप ज्वाइन नहीं कर पा रहे हैं तो डायरेक्टली आप जो है हमारा चैनल उसको सर्च कर सकते हैं Online StudyPoint और ज्वाइन हो सकते हैं। जो नया चैनल हमारा that is my exam, specially for RRB NTPC students के लिए बनाया गया है। सारे ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की वीडियो यहाँ पर आपको मिल जाएगी। सो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप इसको भी जा करके सब्सक्राइब कर सकते हैं। And another information from the Unacademy, so 11 जनवरी से जो है टॉप एजुकेटर्स बैच स्टार्ट हो रहे हैं ऑन the Unacademy, जिसमें बेस्ट प्लेटफॉर्म है फॉर the SSC preparation. इसमें आपको मिलेगा three hundred plus classes, two thousand, twenty thousand practice questions, इसके अलावा सेवेंटी प्लस एजुकेटर्स। सो काफ़ी ज़्यादा ये बेनिफिशियल होने वाला है आपके लिए। जो Unacademy के बेस्ट एजुकेटर्स हैं आप देख सकते हैं। जो सशक्त बैच है that is for the SSC CGL 11 जनवरी से स्टार्ट होगा। Exam cracker for SSC CHSL ये भी 11 जनवरी से स्टार्ट होगा। And CET Brahmastra batch ये भी होने वाला है 11 जनवरी से शुरू। तो सारे ही important batches for the strong selection. So जल्दी से जाइए, आपको करना क्या है, Unacademy का एप्लीकेशन डाउनलोड करना है क्योंकि इसका जो प्राइस हाइक है वो जल्दी ही होने वाला है। सो आप Unacademy का ऐप डाउनलोड कर लेंगे और जब भी आप सब्सक्रिप्शन लेंगे तो हमारा जो Referral Code है that is ONLINESTUDYPOINT, आपको ये यूज़ करना है जिस पे आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। ओके, और हम देखेंगे पहला क्वेश्चन, गुर्दे की यानी कि जो किडनी होती है उसकी सबसे छोटी इकाई कौन सी है, the smallest unit of kidney. तो आंसर क्या है इसका, आंसर है इसका नेफ्रॉन। ओके, नेक्स्ट हम देखेंगे Bokaro steel plant. Bokaro steel plant किसकी सहायता से बनाया गया था? तो जो बोकारो स्टील प्लांट है जो कि बोकारो झारखंड में सिचुएटेड है, ये बनाया गया था सोवियत संघ की सहायता से। कब बनाया गया था? 1964 यानी कि 1964 में। कामाख्या देवी मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो कामाख्या देवी जो मंदिर है ये गुवाहाटी में स्थित है। गुवाहाटी कहाँ पर है? असम में है। और असम से आप याद रखेंगे मुख्यमंत्री कौन है? सर्वानंद सोनोवाल हैं। गवर्नर हैं जगदीश मुखी। ठीक है, एंड कैपिटल क्या है? तो वो है दिसपुर। इसके अलावा हम बात करेंगे IAEA का मुख्यालय कहाँ पर है। सो, सबसे पहले तो इसका फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी। इसका जो हेडक्वार्टर है वियना ऑस्ट्रिया में सिचुएटेड है और ये स्टैब्लिश किया गया था 1957 में। तो इतनी इन्फॉर्मेशन आपको इस क्वेश्चन से याद रखनी है। सो ऑलरेडी मैंने सारे जितने इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन हैं उनके हेडक्वार्टर कहाँ पर हैं, करंटली उनके चीफ कौन हैं, कब स्टैब्लिश हुए थे, तो उसका जो वीडियो है मैंने बना दिया है my exam पर, आप जा कर के देख सकते हैं।
चंद्रकांता जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है? ठीक है, चंद्रकांता सीरियल्स भी काफ़ी आए हैं, आप लोगों ने देखे होंगे। इसके जो लेखक हैं वो हैं देवकी नंदन खत्री। कौन है लेखक? देवकी नंदन खत्री हैं। इंपॉर्टेंट बुक्स के ऊपर भी आपको जो है वीडियो मिल जाएगा माई एग्जाम में। थाईलैंड में जो एक चक्रवात आया था कब? 2019 में, उसका नाम क्या था? तो थाईलैंड में जो 2019 में एक चक्रवात आया था उसका नाम था पाबुक। क्या नाम था? पाबुक। पीली क्रांति यानी कि येलो रिवोल्यूशन, तो इस ये जो है किससे संबंधित है? तो आंसर है इसका तिलहन से जो है ये संबंधित है। और अगर अगले शिफ्ट में, अगले एग्जाम में आपसे पूछ लिया जाए कि पीली क्रांति के जनक किसको बोला जाता है, फादर किसको बोला जाता है, तो सैम पित्रोदा को जो है पीली क्रांति का जनक कहा जाता है। शिमला समझौता कब हुआ था? ठीक है, शिमला समझौता जो है 2 जुलाई 1972 को इसके द्वारा साइन किए गए थे। ठीक है, एक पीस अग्रीमेंट था ये between the India and Pakistan. Croatia का सर्वोच्च सम्मान जो है उसे किसे सम्मानित किया गया है भारत में? तो ये सम्मानित किया गया है हमारे प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी को। ठीक है, नेक्स्ट मैं बात करूंगी मानव शरीर की सबसे बड़ी धमनी, तो कौन सी है जो ह्यूमन बॉडी की सबसे बड़ी आर्टरी है? तो आंसर है इसका महाधमनी। ठीक है, दूसरी पंचवर्षीय योजना जो थी वो किसके सिद्धांत पर आधारित थी? तो दूसरी पंचवर्षीय योजना महालनोबिस जो थे डॉक्टर, उनके ना उनके सिद्धांत पर आधारित थी। फिर हम बात करेंगे नीति आयोग के जो अध्यक्ष हैं, नीति आयोग के अध्यक्ष, तो ये काफ़ी रिपीटेड क्वेश्चन है, बार बार पूछा है एनटीपीसी ने। तो नीति आयोग जो है जिसको रिप्लेस किया गया था, मतलब योजना आयोग को रिप्लेस करके नीति आयोग बनाया गया था 1 जनवरी 2015 को। इसके जो अध्यक्ष होते हैं वो कौन होते हैं? हमारे देश के प्रधानमंत्री होते हैं। तो करंटली इसके अध्यक्ष कौन होंगे? राजेंद्र नरेंद्र मोदी। ठीक है, कौन है? नरेंद्र मोदी जी जो हैं इसके अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे स्थायी बंदोबस्त, परमानेंट सेटलमेंट से जो है किससे संबंधित है? तो परमानेंट सेटलमेंट संबंधित है लॉर्ड कॉर्नवालिस से। ठीक है ना, इनके समय पर ये लाया गया था कब? 1793 में। इसके अलावा हम देखेंगे पूना समझौता, तो पूना समझौता कब हुआ था? ये भी लगभग 2 से 3 बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। पूना समझौता 1932 में जो है साइन हुआ था between the Mahatma Gandhi and Bhimrao Ambedkar. Pune में हुआ था, इसलिए इसका नाम क्या रखा गया? पूना समझौता या फिर पूना पैक्ट। क्वेश्चन पूछा गया तानसेन जो है किस वादक यंत्र, मतलब कौन सा वादक यंत्र था जो बजाते थे? तो आंसर है इसका तानपुरा। ठीक है, इनका जो ओरिजिनल नेम था that was Ramtanu Pandey. Okay, इसके अलावा ये जो थे अकबर के जो नौ रत्न थे उनमें से एक थे। और पूछा जाता है कि तानसेन का मकबरा कहाँ पर सिचुएटेड है, तो जो तानसेन का मकबरा है it is situated in the Gwalior. Next हम बात करेंगे जीपीएस का फुल फॉर्म। सो जीपीएस का जो फुल फॉर्म है वो है ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम। ठीक है ना, ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, कल ही जो अपलोड हुआ है, जितने भी इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म्स हैं उनके ऊपर। तो GPS stands for the global positioning system.
झारखंड स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो झारखंड स्थापना दिवस, झारखंड की स्थापना 15 नवंबर सन 2000 को हुई थी, ठीक है। सो ये आपको याद रखना है। बैरोमीटर का उपयोग, तो बैरोमीटर जो एक इंस्ट्रूमेंट है इसका उपयोग आ, किस चीज़ में किया जाता है? तो ये वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है ना, to measure the atomic pressure. इसके अलावा हम बात करें मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो मानव शरीर की जो सबसे बड़ी ग्रंथि है वो लिवर है। कौन सी है? लिवर है, ठीक है। सो एक बार हम सारे क्वेश्चंस जो पूछे गए हैं वो देख लेते हैं। सो आपका एक रिवीजन भी हो जाएगा। इसके अलावा आपको ये आइडिया हो जाना चाहिए कि किस तरीके के क्वेश्चन बन रहे हैं, तो आपको अगली बार जिन लोगों का एग्जाम है आपको वो टॉपिक अच्छे से पढ़ के जाना है, ठीक है। सो जो गुर्दा है यानी कि kidney, kidney comes under the जो हमारा एक्सक्रीटरी सिस्टम है, तो आप जो हमारा एक्सक्रीटरी सिस्टम है उसको अच्छे से पढ़ के जाएंगे, कैसे वर्क करता है और कौन कौन से पोर्शन है उसके अंदर, जैसे कि नेफ्रॉन से क्वेश्चन बन गया है तो अगला भी बन सकता है। बोकारो स्टील प्लांट जो है, ठीक है ना, इससे क्वेश्चन बना तो और भी जो इंपॉर्टेंट स्टील प्लांट है इंडिया के वो आपको याद रखने हैं, उनका मतलब उनको कब स्टैब्लिश किया गया ये आपको याद रखने हैं और कहाँ पर है ये भी याद रखने हैं, ठीक है। कामाख्या मंदिर कहाँ पर स्थित है? सो शक्तिपीठ, ठीक है, आपको शक्तिपीठ याद करने हैं, हमारे जो 52 शक्तिपीठ हैं वो। इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट टेम्पल हैं, क्योंकि पहले क्वेश्चन पूछा पूछा गया था बृहदेश्वर टेम्पल कहाँ पर है, ठीक है, तंजौर तमिलनाडु में है, किसने बनवाया था? राजराज चोल प्रथम जो थे उनके द्वारा बनवाया गया था और यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में जो है उसको शामिल किया गया है। सो हम देख रहे हैं टेम्पल से जो है कंटिन्यूसली क्वेश्चन आ रहे हैं। इसके अलावा जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है उनके full form specially UNESCO and UNICEF तो बहुत बार पूछ लिया गया है, ठीक है ना। सो यूनिसेफ का कहाँ पर है? न्यूयॉर्क में है, और यूनेस्को का कहाँ पर है? पेरिस फ्रांस में है। तो इस तरीके से इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन कब स्टैब्लिश हुए, किस फील्ड में वर्क करते हैं, ये आपको अच्छे से याद करके जाना है, उनका फुल फॉर्म स्पेशली और हेडक्वार्टर। इसके अलावा पुस्तक जैसे कि मैंने बताया चंद्रकांता के लेखक हैं देवकी नंदन। सो जो भी इंपॉर्टेंट बुक्स हैं करंट की एज वेल एज जो स्टैटिक बुक्स पूछी जाती हैं वो आपको अच्छे से याद करनी है, ठीक है। चक्रवात मैंने बहुत पहले जब अम्फान वगैरह ये आए थे तो मैंने ऑलरेडी बनाया हुआ था एक वीडियो, सो आप जाकर के जो जितने भी चक्रवात हैं चक्रवात हैं उनको रिवाइज कर सकते हैं। पीली क्रांति, सो पीली क्रांति से अगर क्वेश्चन बन गया तो अभी तो पूछा गया किससे संबंधित है, तो तिलहन से संबंधित है, आगे में भी बन सकता है किसके जनक किसको कहा जाता है, फादर ऑफ येलो रेवोल्यूशन, तो सैम पित्रोदा। इसके अलावा आप ग्रीन रेवोल्यूशन याद रखेंगे, पिंक रेवोल्यूशन याद रखेंगे, ठीक है, वाइट रेवोल्यूशन याद रखेंगे। सो ये रेवोल्यूशन से अब आपको अच्छे से पढ़ के जाना है। जो शिमला समझौता है ये तो मतलब शिमला समझौता पूछा गया किससे संबंधित है, तो भारत पाकिस्तान से ये संबंधित है। कब हुआ था? जुलाई 1972 में।
क्रोएशिया का सर्वोच्च सम्मान किसे मिला है? सो जो हमारे पीएम प्रेसिडेंट्स की जो इंटरनेशनल विजिट्स हैं वो आप अच्छे से याद कर लीजिएगा, इनसे ही क्वेश्चन बना है ये। तो हमारे प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी को। फिर बायो का क्वेश्चन है, मानव शरीर की सबसे बड़ी धमनी यानी कि आर्टरी कौन सी है? तो कौन सी है? महाधमनी। दू इसके अलावा एक एक्सेप्शन होता है हमारी बॉडी में, मतलब आर्टरीज का एक एक्सेप्शन है, वो कौन सा है? पल्मोनरी आर्टरी। तो ये भी आपको याद रखना है। दूसरी पंचवर्षीय योजना से अगर क्वेश्चन बना है तो किसी भी पंचवर्षीय योजना से बन सकता है, तो वो सारी आप अच्छे से पढ़ लेंगे। अब बात आ जाती है हमारे नेशनल ऑर्गेनाइजेशन की, नीति आयोग, डीआरडीओ, इसरो, ठीक है ना। तो ये सारे आपको अच्छे से करके जाने हैं, इनके फुल फॉर्म, इनका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, एस्टेब्लिश कब किए गए थे, और इसके अलावा इनके जो करंट अध्यक्ष हैं वो आपको याद रखने हैं। गवर्नर, गवर्नर जनरल जो रहे हैं इनसे डेली क्वेश्चन बनता है, ठीक है, कि जब कांग्रेस का फॉर्मेशन हुआ था तब कौन थे, इसके अलावा पहले गवर्नर जनरल भारत के, अंतिम गवर्नर जनरल भारत के, वाइसराय। सो इस तरीके के क्वेश्चंस आपको रखने हैं। पूना समझौता तो कई बार पूछ लिया गया है। इसके अलावा तानसेन से पहले पूछा गया था इनका मकबरा कहाँ पर है, तो ग्वालियर में इसका मकबरा स्थित है। एंड जीपीएस का फुल फॉर्म पूछा गया, तो इसलिए ही मैंने ऑलरेडी जो है वीडियो बना दिया है जिसमें सारे इंपॉर्टेंट जो फुल फॉर्म्स हैं वो आपको मिल जाएंगे। झारखंड स्थापना दिवस, तो सारे स्टेट्स जो है कब फाउंड हुए थे वो आप याद कर लीजिएगा। इंस्ट्रूमेंट्स हमने देख लिया, बैरोमीटर से बना है क्वेश्चन, तो अदर इंस्ट्रूमेंट से भी बन सकता है। सो गाइज ये जो थी हमारी आज की वीडियो थी, आई होप वीडियो आपको पसंद आया हो। प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। एंड और भी ज़्यादा अपडेट्स के लिए आप हमें फेसबुक, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारे पीडीएफ नोट्स के लिए आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। एंड जो हमारा another channel that is my exam, specially for the preparation of RRB NTPC, तो आप उसको जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.